Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने CLASS 9th ICSE CHEMISTRY का जो चैप्टर नंबर 1 है उसकी एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 1A के क्वेश्चन आंसर हमने डिस्कस कर लिए थे। आज हम उसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो स्टडी करने वाले हैं, जिसका नाम है Chemical Equation। और हाँ, ऊपर जितने भी आपके चैनल्स और जो पेजेस हैं उनकी जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए, आज हमने जो बेसिकली स्टडी करना है वो हमारा Chemical Equation है। बहुत ही ज्यादा सिंपल टॉपिक है, तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं बाय रीडिंग इट्स डेफिनेशन। कहता है कि a chemical equation is the symbolic representation of a chemical reaction using the symbols and the formulas of the substance involved in the reaction. देखिए, इसका मतलब सिर्फ ये है, हम जानते ना है किसी भी दो सब्सटेंसेस को जब आपस में मिलाया जाता है तो उनमें केमिकल रिएक्शन टेक प्लेस करती है, जिससे हमें कुछ प्रोडक्ट्स मिलते हैं। अब उसी चीज को सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करने के तरीके को ही Chemical Equations कहा जाता है। अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो चलिए मैं आपको एग्जांपल लेके दिखाता हूं। कहते हैं, कहते हैं कि, uh, the burning of coal in air is chemical reaction in which a new substance carbon dioxide is formed. देखिए, बात सिंपल सी ये है कि मा-, अगर ये कह रहा है बर्निंग ऑफ कोल, कोल का मतलब होता है बेटा आपके पास कार्बन, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या लिख देता हूँ, कार्बन लिख देता हूँ, ठीक है। अब उस कार्बन को हमने बर्न किया है एयर के अंदर, तो एयर को रिप्रेजेंट करने के लिए हम यहाँ पर ऑक्सीजन का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पे मैं ऑक्सीजन लिख देता हूं। इससे बन रहा है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये आ गया आपका कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए, अभी जो चीज मैंने आपके सामने यहाँ पे लिखी है ना, इसको कहा जाता है वर्ड इक्वेशन। वर्ड इक्वेशन मतलब ये कि इसके अंदर आप ये तो देख सकते हो कि कार्बन जब ऑक्सीजन से रिएक्ट हो रहा है तो आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, लेकिन अगर इसी को सिंबॉलिकली लिखा जाए तो वो आपका Chemical Equation बन जाएगा, जो कि बहुत सिंपल है। अब कार्बन का जो सिंबल है वो सी होता है, ऑक्सीजन का जो सिंबल है वो बेटा O2 है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हमारा CO2 होता है। तो अब ये जो चीज मैंने यहाँ पे लिखी है इसी को कहा जाता है आपका Chemical Equation। क्यों? सिंपल है ना। अब देखिए, कोई भी Chemical, अ, इक्वेशन लिखने के लिए ना छोटी-छोटी बातों का बस ध्यान रखना होता है। सबसे पहली बात ये कि जिन दो चीजों को आपस में आप ज्वाइन कर रहे हो उनके बीच में प्लस का साइन होना चाहिए। उसके बाद जो उनका प्रोडक्ट बन रहा है, अच्छा मैं आपको ये भी पहले समझा देता हूं। देखिए, जब हम किसी दो चीजों को आपस में मिलाते हैं, मतलब जिनके अंदर हम रिएक्शन करवाते हैं, वो और कुछ नहीं होता, वो आपके रिएक्टेंट्स होते हैं। सो, क्या होता है? रिएक्टेंट्स। और उसके बाद जो चीज हमें बनकर मिलती है उनको कहा जाता है प्रोडक्ट।
ठीक है, ठीक है। अब इसमें प्रोडक्ट है, अगर एक से ज्यादा हो तो प्रोडक्ट्स हो जाएंगे। मतलब क्या कि कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा अगर कुछ और मुझे मिल रहा होता तो मैं प्लस का निशान लगाकर वो आपके आगे मैं यहाँ पे लिख देता। ठीक हो गया। तो एक होता है रिएक्टेंट्स और एक होता है बेटा आपका प्रोडक्ट, और उनके बीच में आपने एरो का निशान लगाना होता है। अब ये भी एरो दो तरह के होते हैं बेटा, एक तो यही है जो आपने देख लिया, एक बेटा इस तरह का होता है जिसका मतलब होता है रिवर्सिबल रिएक्शन। अभी छोड़ देते, चलो वो हम आगे जाके स्टडी करेंगे। अभी हम सिंपल बात करते हैं कि मेरे पास दो क्या है रिएक्टेंट्स है, उनको आपस में मिलाया, मेरे पास प्रोडक्ट बन गया, उसको सिंबॉलिकली लिखने के तरीके को Chemical Equation कहा जाता है। एक और एग्जांपल से भी आपको दिखाता हूं, जैसे कि इस कंडीशन में देखो मेरे पास कॉपर सल्फेट है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, इनको आपस में मिलाया गया, मिलाने के बाद हमारे पास बना that is, uh, is copper hydroxide, उसके बाद बना सोडियम सल्फेट। अगर आप ध्यान से देखो तो इन दोनों के बीच में प्लस का निशान है और इनको हम कहेंगे रिएक्टेंट्स, और यहाँ पे दो आपको क्या मिल रहे हैं, प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं। तो बहुत सिंपल सी बातें हैं। अच्छा, मुझे कई बच्चे ये भी पूछते हैं सर हमें क्या ये सारे इक्वेशंस याद करनी पड़ेंगी? मैं कहूंगा अभी तो नहीं, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए है, जब याद करने की बारी आएगी तब आपको जरूर बताएंगे। देखिए उसके बाद बेटा कि हमारे पास ना कई different different type of chemical equations होती हैं, जैसे कि जिसमें एक रिएक्टेंट होता है, दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट होते हैं, जैसे ये दो एग्जांपल आपको दी हुई हैं। देखिए अब अगर आप मुझे बोलोगे कि सर ये क्या ऐसा होगा कि हमें ये लेफ्ट दिया होगा राइट दो नहीं दिए होंगे, देखिए ऐसा नहीं है। इस पर्टिकुलर पार्ट के अंदर ना हमने बैलेंसिंग द इक्वेशन सीखना है, तो मतलब आपको इक्वेशन दी होगी, मतलब ये, अ, Chemical Equation दी होगी, उसको बैलेंस करना सीखना है आपने। तो आपको ऐसा चीज को याद करने की अभी जरूरत नहीं है। सिर्फ ये देखो कि कभी कभार हमारे पास कुछ Chemical Equations ऐसी होती है जिसमें एक रिएक्टेंट होता है, जिसमें दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट होते हैं। हमारे पास मतलब ऐसे वाला कंडीशन भी होता है बेटा जिसके अंदर, अ, दो रिएक्टेंट्स होते हैं और प्रोडक्ट एक ही होता है। जैसे यहाँ पे लिखा है अमोनिया है बेटा, एच सी एल मिल गया तो N H four C L आपके पास बन गया, तो ये भी हमारे पास एक कंडीशन होता है। एक ऐसी कंडीशन भी होती है जिसमें बेटा दो रिएक्टेंट्स होते हैं, दो प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो एग्जांपल्स हैं, आप आराम से इसको गो थ्रू कर सकते हो। उसी तरह बेटा ये भी होता है कि दो रिएक्टर्स हैं और साथ में तीन या तीन से ज्यादा प्रोडक्ट बन जाए आपके पास, जैसे कि इस केस में आप देख सकते हो। ठीक है, अ, नीचे वाले में देखो हमारे पास दो रिएक्टेंट्स हैं और साथ में यहाँ पे वन टू थ्री फोर आपको प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं। ठीक है, सो ये कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर हम किसी भी केमिकल रिएक्शन को, अ, सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट कर दें तो उसको Chemical Equations का नाम दिया जाता है। बेटा अब ना इसमें दो बातें समझनी बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये कि आपके ना दो तरह के बेटा इक्वेशंस होती हैं, एक होता है स्केलेटन इक्वेशन, एक होती है बेटा Balanced Equation। ठीक है, Balanced Chemical Equation। ओके, अगर मैं स्केलेटन, अ, Chemical Equation की बात करूं तो उसका मतलब ये होता है कि वो एक इक्वेशन तो है, वो ये तो बताएगा कि, कि आपके पास दो आपके रिएक्टेंट्स मिल रहे हैं, उससे क्या-क्या प्रोडक्ट बन रहा है, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड के जो नंबर ऑफ एटम्स हैं वो राइट हैंड साइड के नंबर ऑफ एटम के साथ बैलेंस नहीं होते हैं। मतलब ये कि जैसे कि अगर मैं इसी इक्वेशन को, जैसे ये पहला लिखा है, अगर इसी को मैं ऐसे लिख दूं that is C U plus that is H two S O four और साथ में लिख दूं बेटा C U S O four plus H two O और साथ में बेटा एस ओ टू मैं यहाँ पे लिख दूं। अब इस पर्टिकुलर इक्वेशन के अंदर क्या है, क्या मुझे नहीं पता लग रहा है कि कॉपर मेरा जो है सल्फ्यूरिक एसिड के साथ मिला हुआ है और उसके बाद ये हमारे पास दैट इज कॉपर सल्फेट और साथ में वाटर, साथ में सल्फर डाइऑक्साइड हमारा बन रहा है, ऐसा तो नहीं है, दिख रहा है मेरे को। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक बात आपको मैं यहाँ पे दिखा दूं कि यहाँ पर अगर आप ऑक्सीजन देखते हो तो इसमें चार यहाँ ऑक्सीजन है, एक ये हो गया तो पांच हो गए, दो ये हो गया मतलब सात हो गए। मतलब आपके राइट साइड में अगर देखा जाए तो सेवन ऑक्सीजन के एटम्स हैं। अगर लेफ्ट साइड में देखो तो सिर्फ आपके पास फोर ऑक्सीजन के एटम्स हैं। अब ये जो इक्वेशन आपके पास यहाँ पे बनी है इसको स्केलेटन, अ, Chemical equation कहते हैं। लेकिन जब हम इसको बैलेंस कर देते हैं, बैलेंस होने का मतलब होता है कि लेफ्ट हैंड साइड में जितने नंबर ऑफ एटम्स हैं उतने ही राइट हैंड साइड में अगर नंबर ऑफ एटम्स होंगे तो उसको Balanced Chemical Equations कहा जाता है। ठीक है, अब ना मैं आपको पहले उसके बारे में बता दूं, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि बैलेंस्ड इक्वेशन का मतलब होता है कि लेफ्ट हैंड साइड के नंबर ऑफ एटम्स और राइट हैंड साइड के नंबर ऑफ एटम्स जब एग्जैक्टली सेम होते हैं तो उस पर्टिकुलर इक्वेशन को बैलेंस्ड इक्वेशन कहा जाता है। अदरवाइज वो क्या है, एक स्केलेटन, अ, Chemical equation होगा आपका। अच्छा, अब ना सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि why should an equation be balanced, हमें इक्वेशन को बैलेंस करने की जरूरत ही क्या है, और उसका आंसर है ये। देखिए क्या है कि according to law of conservation of matter, ना आप मैटर को क्रिएट कर सकते हो ना आप मैटर को डिस्ट्रॉय कर सकते हो। ठीक है, अगर मैं आपको ये वाली एग्जांपल की तरफ लेके चलूं तो पता क्या लग-, पता लग रहा है कि मेरे पास चार ऑक्सीजन के एटम थे, रिएक्शन कुछ हुआ जिसकी वजह से सात ऑक्सीजन के एटम क्रिएट हो गए। हम कभी भी नम-, किसी एटम को ना हम क्रिएट कर सकते हैं ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं एक से दूसरे के अंदर, लेकिन हम, अ, अपने आप से क्रिएट या डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। तो ऐसे पर्टिकुलर कंडीशन या सिनेरियो के अंदर, अ, अ, क्योंकि यहाँ पर ये दिख रहा है कि law of conservation of matter आपका जो है ओबे नहीं हो रहा, इसलिए हमें इनको बैलेंस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ताकि हमें ये पता लग जाए कि मुझे कितने मॉलिक्यूल, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मुझे पता है कि कॉपर जो है और साथ में मेरा सल्फ्यूरिक एसिड है, इनको आपस में कंबाइन करके ये बनेगा, बट कितना पोर्शन कॉपर होना चाहिए, कितना पोर्शन सल्फ्यूरिक एसिड होना चाहिए, वो बैलेंसिंग से समझ में आएगा ना, जो कि आप ऊपर देख सकते हो, जिसमें मुझे दिख रहा है कि आपके पास एक आपका कॉपर होना चाहिए, दो मॉलिक्यूल्स आपके जो होने चाहिए आपके सल्फ्यूरिक एसिड के होने चाहिए, तो जिससे एक मॉलिक्यूल कॉपर सल्फेट का, दो मॉलिक्यूल हमारे बनते हैं पा-, पानी के, that is water, that is H two O, और एक बनता है बेटा हमारा सल्फर डाइऑक्साइड। तो, तो बैलेंस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ, अगर पेपर में आपसे आएगा तो आपने सीधा ये लिखना है in order to obey the law of conservation of matter, और इसलिए हमें इक्वेशन को बैलेंस करना पड़ता है। अब पता क्या है बेटा, अब आपके पास ना मैं आपको कई सारे एग्जांपल्स दूंगा, इन एग्जांपल्स के अंदर हम क्या करेंगे, अपने इक्वेशन को बैलेंस करेंगे। अब पता क्या है, देखो इक्वेशन को बैलेंस करने के दो तरीके हैं। एक तो है hit and trial method जो आपके सिलेबस में है, और एक है बेटा पार्शियल इक्वेशन मेथड जो आपके सिलेबस में नहीं है। तो मैं आपको hit and trial method ही करवाऊंगा और एक एक करके इन एग्जांपल्स को सॉल्व करूंगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं अपने पहले एग्जांपल की। सो देखिए इस पर्टिकुलर, अ, एग्जांपल में साफ साफ दिख रहा है बेटा मेरे पास क्या है, यहाँ पर है कॉपर, मैं इनके बीच में थोड़ा गैप डाल देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझा सकूं, और साथ में है मेरे पास सल्फ्यूरिक एसिड, आ, उसके साथ बेटा हमने लगा दिया हमारे पास, मतलब क्या मिला प्रोडक्ट हमें, that is copper sulphate, और साथ में है मेरे पास सल्फर डाइऑक्साइड, और साथ में मेरे पास वाटर के मॉलिक्यूल। चलिए अब हम इसको बैलेंस करते हैं। देखो बैलेंस करने का तरीका बहुत ही सिंपल होता है। पता क्या है, शुरुआत करो पहले आप किसी एक पर्टिकुलर, आप किसी भी एक मॉलिक्यूल को उठा लो, उसमें देखो कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट साइड के एटम सेम है कि नहीं है, और अगर नहीं है तो इनको सेम करने के लिए हम टू या थ्री से उस मॉलिक्यूल को मल्टीप्लाई करते जाएंगे। ठीक है, एक बात याद रखना, कभी भी ऐसे नहीं कि हमने ब्रैकेट लगाया और यहाँ पे नीचे थ्री या टू लगा दिया, वो गलत है, वो बिल्कुल नहीं आप कर सकते। जब भी नंबर डालना है हमेशा मॉलिक्यूल के आगे ही होना चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं धीरे धीरे एक एक चीजें ये जो है ना समझ आ जाती है अपने आप ही, कोई इतनी बड़ी चीज नहीं है ये। देखिए पहले हम बात करते हैं बेटा कॉपर की। तो कॉपर में तो सिर्फ एक ही एटम है। अब यहां पर कॉपर में कितने एटम है, एक ही एटम है, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है, तो बैलेंस भी हो गया कॉपर अपने आप में। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं हाइड्रोजन की। जब मैं हाइड्रोजन की बात करता हूं तो यहाँ पे H2 है, कितने मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल। आप कहेंगे सर यहाँ पे कितने, भाई दो मॉलिक्यूल, बिल्कुल ठीक है, तो इसको हमें बैलेंस करने की जरूरत नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। सल्फर, सल्फर कितने हैं बेटा यहाँ पर, सल्फर यहाँ पर है एक, ओनली वन। यहां पे देखो तो सल्फर दो है, एक यहां पर और एक यहां पर। इसका मतलब हुआ मुझे सल्फर को लेफ्ट साइड में डबल करना पड़ेगा, तभी तो ये बैलेंस होगा। तो एक काम करते हैं, हम ना इस पूरे को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन नहीं लेनी, अपने आप सेट होगा सारा कुछ। क्योंकि अब आपने टू से इसको मल्टीप्लाई किया तो अब आपको हाइड्रोजन को दोबारा देखना पड़ेगा। ठीक है जी, तो देखिए हाइड्रोजन यहाँ पे कितने हो गए, टू तो ये थे ही, और ये टू हमेशा मल्टीप्लाई करना होता है, तो टू टू जो कितने हो गए, फोर। अच्छा यहां पर कितना था, यहां पर तो सिर्फ, अ, हमारे पास दो ही थे। अब इसको चार बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कर देते हैं। तो अब देखिए हाइड्रोजन क्या है, एच टू, ये टू मल्टीप्लाई हुआ फोर आ गया, यहां पर भी फोर है। तो देखिए कॉपर मेरे पास एक है, जहां तक हाइड्रोजन की बात है वो मेरा लेफ्ट और राइट में फोर थे, सेट हो गया। सल्फर की बात करूं तो लेफ्ट में टू है, राइट में टू है, तो वो भी बैलेंस हो गया। अब रह गया सिर्फ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की बात करूं तो लेफ्ट में अब देखो ये फोर है, ये टू है, मल्टीप्लाई करो एट बन गया। अब यहां पर फोर तो ये रहे, टू ये रहा। अब यहाँ पे एक नहीं है, ये टू से मल्टीप्लाई होगा तो टोटल राइट साइड में भी क्या हो गए, एट हो गए। सो कहने का मतलब है कि अब आपका लेफ्ट में भी एट ऑक्सीजन, राइट में भी एक एट ऑक्सीजन, तो इसका मतलब ये इक्वेशन क्या हो गया, बैलेंस हो गया। तो इस तरीके से हमने अपने इक्वेशन को बैलेंस करना होता है। बहुत ही सिंपल है। मैं आपको दो चार एग्जांपल अच्छे से करवाऊंगा ताकि आपको समझ में आए कि कैसे आपने इसको करना है। तो चलिए अब हम अपने नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ चलते हैं। अब हम बात करते हैं बेटा अपने सेकंड एग्जांपल की। तो पहले मैं इसको लिख लेता हूं बेटा, ठीक है। तो ये है A S two O three, okay, so ये है आर्सेनिक, अ, ट्राइऑक्साइड, ठीक है। अब हम बात करते हैं बेटा next, that is S N C L two. इसको हम कह सकते हैं that is, uh, tin bracket में टू क्लोराइड, ये भी बोल सकते हैं, नहीं तो ये स्टेनस, आ, क्लोराइड बनेगा क्योंकि इसकी जो वैलेंसी है वो टू पॉजिटिव वाला हमने यहाँ पे यूज किया है। फिर आपको पता है बेटा ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, that is, uh, H C L है आपका। उसके बाद बेटा आपके पास बना स्टेनस, स्टेनिक बना, क्योंकि ये फोर है ना, स्टेनिक क्लोराइड, या तो टिन ब्रैकेट में फोर आगे क्लोराइड आप लिख सकते हो, ठीक है। आ, तो ये बन गया S N C L four. मुझे है के साथ साथ आपको बताता भी जाऊं क्या है। ए एस बेटा यहाँ पे बन गया arsenic, that is A S, यहाँ लगा देता हूँ बेटा मैं यहाँ पे। साथ में बेटा पानी तो आपको पता ही है, एच टू ओ सिंपल है, हो जाएगा, राइट। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसको बैलेंस करते हैं। तो पहले हम एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर ना ए एस यहाँ लिख देता हूँ बेटा, और यहाँ पर ए एस लिख देता हूँ। इससे क्या होगा कि आपको थोड़ा बहुत पता लगता रहेगा कि लेफ्ट में कितने हैं राइट में कितने हैं। तो यहाँ पे देखें तो बेटा यहाँ पे आर्सेनिक के जो एटम है वो दो हैं, ओके, और यहाँ पर आर्सेनिक के कितने एटम है, एक ही है, कितना है, एक। तो इसको अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो ऑटोमेटिकली बेटा यहाँ पे टू हो जाएंगे ना, ऑब्वियस है ना बेटा, क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। सो एक काम करते हैं, इसको टू से मल्टीप्लाई कर ही देते हैं, बात खत्म करते हैं। उसके बाद बेटा नेक्स्ट आता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की बात करूं तो यहाँ पर तीन है, राइट, तो यहाँ पे तीन लिख दिया। राइट साइड में देखूं तो ऑक्सीजन कितना है मेरे पास, और ऑक्सीजन की अगर मैं बात करता हूँ बेटा तो यहाँ पर आपके राइट साइड में क्या है, सिर्फ एक ही है। तो अगर मेरे पास मान लीजिए एक है तो उसको तीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो ऑटोमेटिकली बेटा तीन हो जाएगा ना यहाँ पे आपका, तो बस वही करूंगा। अब मैं क्या करूंगा, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूं। तो क्या होगा, जब थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो ऑक्सीजन जो है वो तीन हो जाएगा, तो ये आपका बैलेंस हो जाएगा, खत्म। अब मैं बात करता हूं बेटा आपके, अ, that is tin की। तो यहाँ एस एन है बेटा, एस एन यहाँ पे एक है, क्या है, एक है। तो यहाँ पे अगर देखो तो एस एन कितना है, यहाँ पे भी भैया एक है, कोई टेंशन ही नहीं है फिर तो। चलिए ये दोनों खत्म हो गए। अब आ जाते हैं क्लोरीन पे। क्लोरीन की अगर मैं बात करता हूँ बेटा, यहाँ पे है दो, नहीं तीन, ये देखो दो, ये एक यहाँ पे तीन है, तो ये तीन हो गए। अब हम यहाँ चेक करते हैं, तो अगर मैं यहाँ पर इसको ध्यान से देखूं तो मेरे पास है क्लोरीन यहाँ पे चार है, तीन नहीं है, ओके। तो क्लोरीन यहाँ पे कितना है, चार है, तो यहाँ पर चार करने के लिए मुझे यहाँ पर इस वाले पे टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टू से मल्टीप्लाई करने से क्या होगा कि क्लोरीन यहाँ दो हो जाएँगे, दो ये है ही है, टोटल आपके पास बेटा चार हो जाएगा, तो ये बन गया आपका फोर, तो ये हो गया, ठीक है। क्या किसी और एटम में फर्क पड़ेगा? नहीं, क्योंकि हाइड्रोजन अब तक हमने बनाया नहीं तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है ना, तो अब तक ऑल गुड है। अच्छा अच्छा, कई लोग मुझे ये भी कहते हैं कि सर हम यहाँ टू मल्टीप्लाई क्यों नहीं कर सकते? My dear, क्या होता है कि हमारा जो नंबर होता है ना, वो अगर कोई ओड वाला हो उसमें मल्टीप्लाई करते हैं ताकि इवन के फॉर्म में हमारे पास आए और वो इजीली सॉल्व भी हो जाता है, ठीक है। तो इस वजह से मैं थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखता हूँ। आगे देखिए हमारे पास क्या क्लोरीन है, तो ये फोर हो गया। चलिए अब बात कर लेते हैं बेटा हाइड्रोजन की, ठीक है। देखिए तो अगर मैं बात करता हूँ बेटा इस लेफ्ट हैंड साइड में, तो यहाँ पर मेरे पास है दो हाइड्रोजन, ठीक है। लेकिन अगर मैं राइट साइड देखता हूँ यहाँ पे सिक्स है, यहाँ दो है, तो इसका मतलब हुआ कि मेरे को इसको हटाकर यहाँ पर सिक्स लिखना पड़ेगा। हम्म तो इसी को तो hit and trial कहते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, सिक्स कर दिया। अब ऐसा करने से क्या क्या गड़बड़ होगी, अब हमें वो भी सेट करनी पड़ेगी। देखिए हाइड्रोजन यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे सिक्स है, तो ये तो बैलेंस्ड हो गया। चलिए पहले इसको लिख लेता हूं मैं, ये तो आपका बैलेंस हो गया। अच्छा, अब हाइड्रोजन जिसके जिसको आप चेंज करते हो ना, उसके जो साथ वाला होता है ना हमारे पास एटम, उसका क्या ना बिंदी या कुछ ऐसा कुछ लगा लेकर निशान की पता लग जाए कि उसमें भी चेंजेस आ गए हैं। अब देखो यहाँ पे देखा जाए तो आ, हमारे पास जो क्लोरीन है वो सिक्स ये है और यहाँ पे दो और क्लोरीन है, हम्म दो और क्लोरीन है, ठीक है। तो राइट साइड में देखा जाए तो मेरे पास सिर्फ चार ही हैं, तो यहाँ पे सिक्स और टू एट, ठीक है। तो एक काम क्यों नहीं करते हम यहाँ पे, इसको मैं यहाँ पर ये जो ये हो गया मेरे पास सिक्स और टू एट, तो यहाँ पर हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो टू से मल्टीप्लाई किया, टू से मल्टीप्लाई करने से क्या होगा कि क्लोरीन जो है यहाँ पे हो जाएगा एट, लेकिन अगर मैं टू यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो मुझे टिन भी चेंज करना पड़ेगा, और टिन की क्या वैल्यू दी हुई है टू, अगर टिन टू दिया है तो मतलब मुझे इसको भी टू करना पड़ेगा। ओके, तो अगर अगर मैं इसको टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्लोरीन फिर चेंज होगा, तो क्लोरीन हो गया अब यहाँ पर टू और टू फोर, फोर और ये सिक्स टेन, और यहां पर हमारे पास है ये फोर का मल्टीपल है। एक काम करता हूं, रुको मैं बताता हूं मैं क्या कर सकता हूं। इसको करता हूं चेंज, ठीक है, एक काम करते हैं, सबसे बढ़िया इसको करते हैं थ्री से मल्टीप्लाई। बताता हूं क्यों, क्योंकि जब थ्री से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये आ जाएगा, अ, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स तो ऑलरेडी है ही है, इसको सिक्स बनाने के लिए मुझे थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब देखिए कि हमारा जो एस एन है वो भी थ्री है, ये एस एन भी थ्री हो गया, बैलेंस्ड। क्लोरीन की बात करूं तो थ्री टू ज़ा सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, और ये देखो, अ, सी एल फोर थ्री है ना, फोर इंटू थ्री करेंगे ट्वेल्व आ गया, तो ये भी बैलेंस्ड हो गया। चलिए इसके अलावा ऑक्सीजन तीन, ऑक्सीजन तीन, आर्सेनिक दो, आर्सेनिक दो, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन चेक करना पड़ेगा, three two six, three two six, perfect. तो इस तरीके से बेटा हमारा ये बैलेंस हो गया। देखिए आपको पता है hit and trial की ना, अ, अब मैं आपको एंड में इसकी लिमिटेशन बताऊंगा, उसमें से तो पहली और सबसे तगड़ी लिमिटेशन भी यही है, इसमें टाइम बहुत लगता है। <laughs> अगर थोड़ा सा भी कॉम्प्लिकेटेड आ जाए ना तो इस केस में आपको इस तरह से hit and trial लगा लगा के चेक करना पड़ता है कि ओके अब ठीक है कि नहीं है, राइट। ओके चलिए अब हम अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल तो बहुत ही तो बहुत ईजी है। देखिए इसमें क्या है कि हमारे पास आयरन है, हमारे पास वाटर है, ये फेरिक ऑक्साइड बना हुआ है, हाइड्रोजन है, ये, ये तो आसान है। देखिए क्या करूंगा मैं, फटाफट इसको बना देता हूं। Fe प्लस हमारा एच टू ओ और साथ में हमारे पास हो गया F E two O three और साथ में एच टू, ये आ गया ना। बस जी अब मैं क्या करूंगा, एफ ई टू है, ये टू है, लो जी टू कर दिया तो आयरन तो मेरा बैलेंस्ड हो गया। एच टू, एच टू, ठीक है। अभी देखो क्या होगा, ऑक्सीजन तीन है यहाँ पे, यहाँ पे कितना है, आ, इसको मैं तीन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैं बताता हूँ क्यों। ऑक्सीजन तीन किया, ऑक्सीजन तीन बैलेंस्ड हो गया, आयरन बैलेंस्ड है, हाइड्रोजन यहाँ पे टू है, यहाँ पे सिक्स है, कुछ नहीं होता जी, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो लीजिए आपकी Chemical equation बैलेंस हो चुकी है। देखिए क्या हुआ, आयरन दो, आयरन दो, ऑक्सीजन तीन, ऑक्सीजन तीन, हाइड्रोजन मेरे सिक्स हैं तो हाइड्रोजन सिक्स है, तो लो जी बैलेंस्ड है। कितना आसान है, एक एक आइटम लेके चलते जाओ, लेफ्ट से राइट तक चलते जाओ एक एक करके, जिसमें चेंजेस आते जाएंगे साथ साथ राइट वाले में भी चेंज करते जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा वर्ड इक्वेशन में भी तो हम कर सकते हैं, ये जो वर्ड वाला आया हमारे पास, कहते हैं ammonia, calcium chloride and water are obtained by heating a mixture of ammonium chloride and calcium hydroxide. देखिए ऐसा क्वेश्चन आपको आ सकता है, क्यों? क्योंकि आपको मैंने फॉर्मूला बनाना तो सिखाया ही हुआ है। तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, by heating a mixture of ammonium chloride, ammonium chloride क्या होता है बेटा, आपका होता है N H four C L, this is ammonium chloride. Calcium hydroxide C A O H का ट्वाइस, क्योंकि कैल्शियम की वैलेंसी टू पॉजिटिव होती है, ओ एच की माइनस वन होती है, तो क्रॉस करेंगे तो ये बनेगा। फिर बनता है बेटा यहाँ पे ammonia N H three plus calcium chloride, that is C A C L two, क्योंकि मैंने बता दिया ना इसकी वैलेंसी के बारे में, और साथ में बन गया पानी।
चलिए H2O हमने बना लिया। तो चलिए अब हम जल्दी से इसको बैलेंस कर लेते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं बेटा हम अपने नाइट्रोजन के साथ। तो नाइट्रोजन देखता हूं तो यहाँ पे बेटा एक है, ठीक है, यहाँ पे चेक करूं तो एक है, ये भी परफेक्ट है, कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है मेरे को। अच्छा, उसके बाद आता है बेटा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन यहाँ पे चार है, यहाँ पे चार नहीं है, प्लस दो ये भी है, ये जो ब्रैकेट के बाहर होते हैं मल्टीप्लाई होते हैं दोनों के साथ। ये ना बहुत बड़ी ग-, गलती हो जाती है कभी कभी बैलेंस करते वक्त बच्चों, ये बात ध्यान रखना कि ब्रैकेट के अंदर जितने भी एटम है उनके साथ ये टू मल्टीप्लाई हो रहा है, मतलब ऑक्सीजन भी दो है और हाइड्रोजन के एटम भी दो है, ठीक है। तो दो ये हुए, अ, यहाँ पर अगर देखा जाए चार ये, टोटल कितने हो गए सिक्स। तो हाइड्रोजन लेफ्ट में कितने हैं, सिक्स है, लिख, लिख लो कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर थ्री है तो टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। टू से मल्टीप्लाई करने से क्या होगा, यह बन गया, अ, सिक्स बन गया, लेकिन यहाँ पे नाइट्रोजन टू बन गया। अगर नाइट्रोजन टू बन गया तो उस केस में जी मेरे को यहाँ पे भी टू मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर टू मल्टीप्लाई कर दिया, अब देखो हाइड्रोजन कितना बन गया आपका, फोर टू ज़ा एट, एट एंड टू बन गया टेन, ठीक है, थ्री टू ज़ा सिक्स, और अच्छा मैंने तो ये देखा नहीं था, दो ये भी तो है, अगर दो ये है, थ्री टू ज़ा सिक्स तो ये है, अ, अगर मैं टू मल्टीप्लाई कर दूं तो टू टू ज़ा फोर हो जाते हैं, फोर और सिक्स हो गया टेन, और यहां पर भी एट और टू हो गया टेन, हाइड्रोजन हो गया बैलेंस। नाइट्रोजन की बात करूं तो टू इधर टू इधर बैलेंस, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे चलते हैं क्लोरीन पे। क्लोरीन मैंने टू मल्टीप्लाई होगा तो दो क्लोरीन है लेफ्ट में, क्लोरीन यहाँ पे भी टू ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको एज इट इज रहने देते हैं। अब बात कर लेते हैं कैल्शियम की। कैल्शियम एक है, कैल्शियम एक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आ, इसके बाद आया था बेटा हमारे पास ऑक्सीजन। ऑक्सीजन यहाँ पे दो है, ऑक्सीजन यहाँ पे दो है, ले हमारा हो भी गया बैलेंस, कितना आसान था। तो ये है बोला आपकी एक बैलेंस इक्वेशन। तो चलिए अब आपको मैं एक एग्जांपल और करवाता हूं। अब इस एग्जांपल में देखिए कहता है कि पोटेशियम डाइक्रोमेट। अब पोटेशियम डाइक्रोमेट पता तो है आपको क्या होता है, that is K two C R two O seven, ये मेरा पोटेशियम डाइक्रोमेट होता है। इसके साथ हमने रिएक्ट करवा दिया हाइड्रोक्लोरिक एसिड, मतलब एच सी एल, ये तो कुछ भी नहीं है। इसके साथ बनते हैं हमारे एक दो तीन, वही चार प्रोडक्ट बनते हैं। ये थोड़ा फिर कॉम्प्लिकेट हो जाएगा, जब प्रोडक्ट्स हमारे ज्यादा होते हैं ना तो ऑटोमेटिकली थोड़े बहुत जो वैल्यूज हैं वो ऊपर नीचे हो जाती है, मतलब हमें दोबारा दोबारा ठीक करना पड़ता है। कोई दिक्कत नहीं है, करेंगे सर आराम आराम से, ठीक है ना। तो पहले आता है बेटा पोटेशियम क्लोराइड, तो के सी एल, लो जी। अगला क्रोमियम क्लोराइड, सी आर, इसकी वजह से थ्री पॉजिटिव होती है, क्लोरीन की माइनस वन, तो ये सी एल थ्री बन जाएगा आपका। फिर आता है बेटा वाटर एच टू ओ, और फिर आया क्लोरीन सी एल टू, लो जी बढ़िया। <laughs> यहां तक तो सब हमारा एक्सप्रेशन तो ठीक हो गया। एक बात याद रखना, इसके अंदर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि इसमें आपको फॉर्मूला भी ठीक लिखना चाहिए। अगर फॉर्मूला आपने गलत लिख दिया, बैलेंस नहीं होने वाला, बहुत मुश्किल होती है। अगर बैलेंस में हो तो वो गलत हो जाएगा, पहली बात तो होगा ही नहीं, तो ये बात का ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अब इसको करना शुरू करें, बहुत लंबी चीज है ये। चलिए लेट्स स्टार्ट। पोटेशियम की बात करें तो दो है, राइट में एक है, तो सीधा काम करो, टू से मल्टीप्लाई करो, पहले तो इसको सेट करते हैं। अच्छा, क्रोमियम की बात करें दो है, यहाँ पर क्रोमियम एक ही है, चलो दो से मल्टीप्लाई करो इसको भी, हो गया। ऑक्सीजन की बात करें यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे सिर्फ एक ही है, तो भाई सीधी सी बात है सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और कोई तरीका नहीं है, तो सेवन हो गया। एटलीस्ट ये वाला मेरा जो है वो सेट कर दिया मैंने, इसको सेट कर दिया। अब चलते हैं सीधा हाइड्रोजन की तरफ। हाइड्रोजन की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर है एक, बट यहां पर तो है फोर्टीन, सेवन टू द फोर्टीन, तो कुछ नहीं कर सकते, मल्टीप्लाई करो फोर्टीन और क्या, तो बस हो गया। अगले केस में मुझे क्लोरीन जो है वो फोर्टीन शो करना है, जो कि इस केस में है दैट इज थ्री टू ज़ा सिक्स, तो देखो यहां पर है सिक्स, यहां पर है और टू यहां पर है, तो एट तो यहां बन गया। इसको मैं छेड़ूंगा क्यों, क्योंकि मेरे पास क्लोरीन सी एल टू अलग से दिया ही हुआ है, इसमें मल्टीप्लाई करके अपना आंसर निकालते हैं अपना, ठीक है। हमें कभी कभार लगता है कि बहुत टफ होगा, बट ये तो बहुत इजीली बैलेंस हो गया आराम से, ठीक है ना। चलिए अब अगर आई होप आपको ये सारे जो एग्जांपल्स हैं, ये जो बैलेंस की इक्वेशन, ये समझ में आ गया होगा। गुड। चलिए अब मैं आपको ना एक इंपॉर्टेंट नोट के बारे में बताता हूं। अब देखिए यहां पर ना आप एक इक्वेशन को देख रहे हैं जिसमें लिखा हुआ है C U plus H two S O four, C U S O four plus H two. अगर आप बड़े ध्यान से इसको देखो ना तो पहले चेक करते हैं क्या ये बैलेंस्ड है। देखिए यहां पर सी यू है एक, ये भी एक है, सल्फर एक, सल्फर एक, oxygen four, oxygen four, hydrogen two, hydrogen two. अब कोई भी इसको देख के कहेगा हाँ यार ये तो बैलेंस्ड इक्वेशन है, बिल्कुल सही है, it is a balanced equation, पर क्या ये रिएक्शन एग्जिस्ट कर सकती है? आंसर है नहीं। अब ऐसा क्यों नहीं, इसका रीजन आपको यहां मिलेगा। क्या होता है ना बेटा, हमारी एक रिएक्टिविटी सीरीज होती है, इसके अंदर क्या होता है कि ऊपर की तरफ जाएंगे वो ज्यादा रिएक्टिव होंगे, उसके नीचे जो आएंगे वो आपके क्या होते हैं, कम रिएक्टिव होते हैं। यहां पर जो इस रिएक्शन के अंदर क्या हो रहा है कि कॉपर जो है वो मेरे हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर रहा है और खुद उसकी जगह पे लग रहा है। कोई पर्टिकुलर हमारे पास जो यहाँ पे Cu दिया हुआ है, अगर ये मेटल इस हाइड्रोजन को रिप्लेस या डिस्प्लेस करना चाहता है तो वो तभी कर सकता है अगर कॉपर मेरा ज्यादा रिएक्टिव हो as compare to hydrogen. Hydrogen यहां है, कॉपर ऊपर है कि नीचे? नीचे ना, तो क्या है ये लेस रिएक्टिव है। क्योंकि ये लेस रिएक्टिव है इसलिए ये आपका यहां मतलब इस पर्टिकुलर मतलब इक्वेशन के अंदर कॉपर जो है वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर सकता। लेकिन एक्सपेरिमेंटली भी ये चीज देखी गई है कि अगर एक कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 को अगर हम कॉपर के साथ अगर मान लीजिए हम लगाते भी हैं तो हमारे पास क्या बनता है बेटा, कॉपर प्लस कॉन्सेंट्रेटेड यहाँ पे ले लेता हूँ H two S O four, तो बेटा उस कंडीशन के अंदर हमें मिलता है दैट इज कॉपर सल्फेट, बिल्कुल मिलता है, प्लस बनता है बेटा हमारे पास वाटर का मॉलिक्यूल, प्लस बनता है बेटा हमारे पास सल्फर डाइऑक्साइड। तो तीन प्रोडक्ट्स बेटा इसमें से बाहर निकल के आते हैं, हाइड्रोजन निकलता, सल्फर डाइऑक्साइड मिलता है, और ये एक्सपेरिमेंटली बेटा हमने किया हुआ है, ठीक है। और ये मैंने एग्जांपल आपको पहले करवाई भी है कहीं पे, अगर मुझे याद है तो सेम ऐसी ही मैंने आपको ऊपर करवाई भी है। रुको कहाँ पे करवाया है मैंने, ये देखिए, ये पर्टिकुलर देखो, अब इसमें दिख तो रहा है कि कॉपर और H two S O four, इसमें कॉपर सल्फेट है, S O two और टू एच टू ओ, ये हमने बैलेंस भी की थी, ठीक है ना। तो बेटा इस तरीके से हमने ये वाला अपना यहाँ पे काम करना था, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं बेटा इसके नेक्स्ट की। अब हमारे पास बेटा बात आती है कि इसकी लिमिटेशंस क्या है। देखिए आपको तो अच्छी तरह पता ही है बेटा कि hit and trial method वैसे तो बहुत यूजफुल है सिंपल इक्वेशन या Chemical equation को बैलेंस करने के लिए, बट उसकी दो सबसे बड़ी लिमिटेशंस है। सबसे पहली लिमिटेशन बेटा इसकी ये है कि इसमें टाइम लग जाता है। देखिए अभी तक कुछ क्वेश्चन तो ऐसे थे जिनको हमने आराम से बैलेंस कर दिया, लास्ट वाले में हमें लगा था ना कि टाइम लगेगा, लेकिन वो भी आराम से हो गया। लेकिन उससे आई थिंक सेकंड या थर्ड वाला था जब हमने किया था तो उसमें टाइम लगा था ना, बार बार सभी चेंजेस करने पड़ रहे थे, तो इसमें टाइम लग जाता है। दूसरे सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि देखो हमें पता है कि दो चीजें आपस में रिएक्ट हुई, रिएक्ट होने के बाद हमारा प्रोडक्ट बन गया, बट हमें नहीं पता इसके अंदर कि क्या-क्या स्टेप्स टेक प्लेस कर रहे हैं। अगर आपको ये बात नहीं समझ में आ रही ना, आपको एग्जांपल से समझाता हूं। देखिए जैसे कि मेरे पास यहां पर है, मेरे को पता है कि अगर पोटेशियम आयोडाइड मेरा हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ रिएक्ट करता है तो उसमें आयोडीन जो है वो लिबरेट होती है, मतलब उसमें से आयोडीन निकलती है। अब इसकी जो इक्वेशन है केमिकल वो ये है, that is two K K I, iodide है ना, आई है, plus H two, H two O two, two K O H plus I two, मतलब ये कि पोटेशियम आयोडाइड, ये हो गया बेटा हाइड्रोजन पेरोक्साइड, साथ में बन गया बेटा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, साथ में आयोडीन आपकी लिबरेट हो रही है। अब ये तो मैं देख लिया, ये मेरे पास बैलेंस इक्वेशन है, लेकिन मुझे एक्चुअली में समझ में नहीं आ रहा कि हुआ क्या इनके साथ। मैं आपको वो भी मतलब समझाता हूँ। जैसे कि ये इसके अंदर दो स्टेप्स टेक प्लेस करते हैं। पहला स्टेप तो ये है कि आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड डिकम्पोज हुआ, मतलब टूटा पानी के मॉलिक्यूल के अंदर, और साथ में एक नेसेंट ऑक्सीजन बना। सेकंड स्टेप में क्या हुआ कि ये जब टूटा ना, वो आपका फिर इस पोटेशियम आयोडाइड के साथ मिला, उसके बाद आपका बना दैट इज पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और उसके बाद आयोडीन जो है वो आपकी बनती है। अगर इन दोनों को आपस में हम ऐड करें तब जाके बेटा हमारे पास एक फाइनल क्या बन रही है, एक इक्वेशन बन रही है। तो देखिए आप देख रहे हो हमें, हम एक्चुअली करते ये हैं, बट उसके अंदर इतने सारे प्रोसेस टेक प्लेस करते हैं, और यही इसकी बेटा सबसे बड़ी क्या है, एक लिमिटेशन है कि इसमें मैकेनिज्म क्लियर नहीं होता कि रिएक्शन के अंदर बेसिकली क्या क्या टेक प्लेस आपका करता है।
I hope आप ये जो hit and trial method है और ये, ये जो इक्वेशन है, बैलेंस इक्वेशन है, ये सब समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर हमने स्टडी किया Chemical Equations के बारे में। हमने ये जाना कि किस किस तरह के Chemical Equations होते हैं और अगर मुझे उसको बैलेंस करना है तो मैं कौन से मेथड से उसको बैलेंस कर सकता हूं। हाँ, ये बात भी हमने ये सीखी कि बैलेंस करना इतना इंपॉर्टेंट है ही क्यों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.